नमस्कार जी, मैं मंजू। मेरे बहन भाई जो ScarletFlax Alsi खाने वाली अलसी नहीं, जो डेकोरेशन के तौर पे जिसे गार्डन में ग्रो किया जाता है, तो लगाने के जो शौकीन हैं तो उन्होंने कई सारे गमले तैयार किए होंगे और मैंने भी तैयार किए हैं। तो मैंने क्या-क्या काम किया है तो आज मैं ये शेयर करूँगी। और बाकी जैसे अलसी पे मेरे खूब सारे वीडियोस बन रखे हुए हैं और उन पे मैंने पूरी जानकारी दी हुई है, तो आप वो जानकारी लेके इसके प्लांट्स जो अभी भी अगर कोई सीड लगाना चाहते हैं तो अभी भी इस टाइम भी डाल सकते हैं। तो हाँ, जब बहुत ज़्यादा गर्मी होगी तो उससे पहले फिर इनके जो फूल निकल आते हैं। तो मैंने तो एक बार ऐसे भी किया था, एक छोटी सी बास्केट में दस पंद्रह रुपये वाली जो बास्केट होती है तो उनमें कुछ तीन चार तरह के कुछ सीड्स डाल दिए थे, बीच में पिटूनिया भी थे, बीच में ये ScarletFlax के सीड्स भी थे और भी जैसे डॉग फ्लावर के थे, तो वो फिर मिक्स जैसे करके वो मैंने डाले थे और मिक्स फ्लावर्स आते हैं तो ये बहुत ही खूबसूरत देखने में लगते हैं। तो इस बार अभी तक तो मैं टाइम नहीं निकाल पाई। हाँ, इस बार भी मैंने कुछ एक गमले तो बनाए हैं, तीन गमले तो अभी बनाए हैं। तो मेरे यहाँ जो मौसम अभी ज़्यादा बीच में तो अभी तो गर्मी ही चल रही थी, तो अभी थोड़ा मौसम में चेंज होने लगा है। पंखे तो हमारे अभी भी चल रहे हैं और अभी जैसे थोड़ा बीच में बंद भी कर दे रहे हैं पंखे को और बीच में चल भी रहा है, ऐसा हो रहा है। तो अभी मुझे लग रहा है कि आने वाले दिनों में मौसम बहुत अच्छा होने वाला है। और जो जैसे ये ScarletFlax के जो अभी लगाने वाले हैं, कुछ एक जैसे पौधे होते हैं जैसे क्लार्किया वगैरह के, तो थोड़ा गर्मी हो रही हो तो उनकी ग्रोथ अच्छे से नहीं होती है और जैसे ही मौसम में ठंडक आने लगती है तो चाहे ये ScarletFlax ले लो, चाहे ये कई तरह के पौधे होते हैं, तो इनकी जो ग्रोथ है वो अच्छे से नहीं आती है। तो ठंडे मौसम में फिर ये खूब अच्छे से ये बढ़ने लगते हैं। तो आज मैं ये दिखाऊंगी कि मैंने इस पे जो क्या-क्या काम किया है और अगर आपने भी इन्हें ग्रो कर रखा है तो फिर आप भी उस तरह से काम कर सकते हैं। तो अभी जैसे मैं इनके प्लांट्स जो गमले मैंने रखे थे तो मैं उनमें जो अलसी वगैरह लगाई थी, तो मैंने धूप का टाइम बहुत कम किया हुआ था, जहाँ बड़े-बड़े प्लांट्स के नीचे रखा। तो आप ये जानते ही हैं कि जब हम बड़े प्लांट्स के नीचे छोटी पौध कोई तैयार करते हैं तो वो पौध हाँ कुछ टाइम के लिए तो जैसे चलती है, पर अगर बहुत ज़्यादा ऊपर उसको छाया मिल रही हो और धूप नहीं मिल रही हो तो फिर उसकी ग्रोथ जो है ज़्यादा अच्छी नहीं होती है। और मौसम हाँ ठंडक थोड़ी होने लगी है तो फिर उनके जो गमले अपने बड़े बड़े प्लांट्स के नीचे रखे हैं तो उन्हें थोड़ा निकाल दीजिए, थोड़ा धूप का टाइम बढ़ाइए तो फिर उनकी जो ग्रोथ है बहुत अच्छी होने लगती है। क्योंकि पहले तो बहुत तेज़ गर्मी थी और गर्मी ऊपर से गर्मी और ऊपर से फिर जो सीधी धूप अगर पड़े तो छोटे पौधे में तो वो मरने के उसके चांसेस ज़्यादा रहते हैं, तो ज़्यादा अच्छे से चलती नहीं है। तो अब चूँकि मौसम में चेंज आ गया है तो ये सब चीज़ें आप कर सकते हैं। और बाकी ScarletFlax पे आप जानकारी लेना चाहते हैं तो Manju Handa organic gardening channel पर इस पर मैंने खूब सारे वीडियोस बनाए हुए हैं, पूरी जानकारी दी हुई है कैसे केयर करनी है, तो वो आप उस पर जानकारी पा सकते हैं और उसी तरह से आप केयर करें। बस इनको ट्रांसप्लांट बिल्कुल भी नहीं करना है। अगर बहुत घने पौधे आपके हो गए हैं तो चलने दीजिए, और जो जिनकी ग्रोथ अच्छी हो जाती है, बड़े हो जाते हैं, तो वो अपने टाइम पे फूल दे देंगे। हाँ, जो साइड साइड में अगर आपको लगता है कि बड़े ज़्यादा घने हैं, वो उनकी ग्रोथ रुकी हुई है, नहीं हो रहे हैं, तो उनको आप निकाल सकते हैं, उनकी थिनिंग कर सकते हैं। तो ये सब आप कर सकते हैं। मैंने ये कई बार इनको ट्रांसप्लांट करके देखा है, तो ट्रांसप्लांट किए हुए पौधे चलते नहीं हैं। बहुत ही एक तो मेहनत करनी पड़ती है आपको, बचा बचा के छाया में रखो, फिर पक्का नहीं है कि वो बच भी पाएंगे कि नहीं, और थोड़ी सी तेज़ हवा चलती है तो पौधा जो इसका झूलने लगता है तो फिर वो ख़राब हो जाते हैं। तो इन सब इसलिए मैंने ये सोचा है कि अब मैं जो है इन्हें ट्रांसप्लांट बिल्कुल भी नहीं करती हूँ, मैं ऐसे ही चलने देती हूँ। तो ये सब आपने करना है। तो आइए अग, अब, अब आगे मेरा काम देखिए जो मैंने अभी किया है। तो ये छोटे से पोट में इतने सारे जो मेरे ScarletFlax के प्लांट्स हैं लगे हैं। तो ज़्यादा जब गर्मी हो तो अच्छे से ये नहीं चलते हैं, तो ये देख ही पा रहे हैं। अभी थोड़ा ठंड बढ़ने लगेगी तो इनकी ग्रोथ बड़ी अच्छी होगी, और नहीं तो अगर ठंडा मौसम नहीं होता, गर्मी होती है, तो इनकी ग्रोथ रुकी सी रहती है और ज़्यादा अच्छे से ये बढ़ते नहीं हैं और पीले जैसे होने लगते हैं। तो मैं इनमें से कोई नहीं निकालूंगी, और कोई कोई तो बड़े छोटे छोटे दिख रहे हैं आपको, ये सब के सब मैं चलने दूंगी। और ये सबसे पहले जो मैंने लगाए थे, और उसके बाद जैसे अब जैसे ठंडक बढ़ने लगी है तो ये फिर ऊपर जो घने जैसे होंगे। और अभी मैंने धूप का टाइम इनका कम किया हुआ है, कम है, फिर मैं थोड़ा सा धूप का टाइम बढ़ा दूंगी।
तो कुछ एक सीड मैंने इस पोट में लगाए हुए हैं, दस बारह इंची पोट में। तो ये देखिए कैसे पौधे हैं, बिल्कुल मरे जैसे लग रहे हैं, पर जैसे ही अब मौसम में चेंजेस आएगा तो मैंने ऊपर घने जैसे पौधों में इस तरह से ऐसे नीचे रखा था, तो बहुत घने पौधों के नीचे भी रखो तो फिर ये पौधे अच्छे से नहीं बढ़ते हैं। अब मैं इसको गमले को थोड़ा सा बाहर मैंने खींच लिया है और धूप इसमें हल्की आ रही है। जैसे ही ठंडा मौसम होने लगेगा फिर इनकी ग्रोथ अच्छी होगी। तो ये फिर दूसरे नंबर पे मैंने लगाए थे, वो जो पहले दिखाए वो सबसे पहले लगाए, तो ये सारे के सारे मैं चलने दूंगी। तो शुरू शुरू में ये इसी तरह से कुछ दिखते हैं जब ज़्यादा गर्मी होती है। अब अभी जो सबसे बाद में ये मैंने लगाए हैं, तो ये जो एक नवंबर को मैंने लगाए थे तो ये इतने हुए हैं। तो इनकी जो ग्रोथ अच्छी हो रही है क्योंकि अभी मौसम में चेंज हो गया थोड़ा, और ये जो घास फूस निकल रहे हैं ना तो इनको आराम से ये निकाल देना, और इनको कोई मैं ट्रांसप्लांट नहीं करूँगी, इसी ही पोट में मैं चलने दूँगी। और जो मेरे आपने फूल देखे हैं तो इसी तरह से वो होते हैं। तो ये सब पौधे निकाल देने हैं और बस जब कलियां आना शुरू हो जाती हैं तो हर पंद्रह दिन में इनको आपने कोई लिक्विड फर्टिलाइज़र जैसे गार्डन अपने घर में कितना कुछ मिल जाता है तो वो देने हैं, और उससे फिर जो है बहुत सारे ढेर सारे फूल आते हैं। ओ सॉरी, एक पौधा ही निकल गया, ये लगेगा तो है नहीं इसको खींचने के चक्कर में। तो बस यही केयर है इसकी। और आज मैंने ये अपने गार्डन का ड्रैगन फ्रूट भी हार्वेस्ट किया है, तो वो हार्वेस्ट करते हुए मैं मंजू नेचर लवर चैनल में वीडियो डालूंगी दूसरे चैनल पे, और, और उसमें मैंने ये बताया है कि जो नून फ्लावर होते हैं उसके सीड किस तरह से हमने कलेक्ट करने हैं, वो भी वीडियो आप देख सकते हैं। तो ये मेरे गार्डन का ये वही वाला उसमें फर्स्ट टाइम फ्रूट आया है जो मैंने कटिंग्स लगाई थी, तैयार कटिंग्स मैंने एक सात लीटर की बकेट में, जिसमें प्लूमेरिया का प्लांट भी था, तो ये उसमें हुआ। और पुराने पौधे में मैंने जो इस बारी चार पांच फ्रूट हार्वेस्ट किए हैं, तो उसके पुराने वीडियो भी हैं, इसलिए मैंने उनके वीडियो शेयर नहीं की। और दूसरी बात बताऊं, मुझे टाइम ही नहीं मिला इस बारी वीडियो बनाने का, तो मैंने सोचा इस वाले ड्रैगन फ्रूट में जो लगाया है तो इस पर फर्स्ट टाइम आया है, और पुराने वाले में तो बहुत बारी आ चुके हैं, तो इसलिए भी मैंने नहीं किया। तो इसी के साथ नमस्ते जी।